अभी हाल ही में श्रीनगर में कार्यकारी मजिस्ट्रेट ने एक कार्यक्रम जहाँ जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल साहब मौजूद थे, उसमें राष्ट्रगान के लिए खड़े नहीं होने के आरोप में 11 लोगों को हिरासत में लेने के बाद कारावास भेज दिया है। और उन्होंने आदेश में कहा है कि इस बात की पूरी संभावना है कि रिहा होने पर वे शांति भंग करने, उल्लंघन करेंगे और सार्वजनिक शांति भी भंग कर सकते हैं। और उन्हें सीआरपीसी की धारा 107 ऑब्लिक एक सौ इक्यावन के तहत अंतर्गत अच्छे व्यवहार के लिए बाध्य बाउंड डाउन किया गया था। और आप देखेंगे कि आप लोग देखते होंगे राष्ट्रगान होता है ना, तो आप लोग उसके सम्मान में खड़े हो जाते हैं। तो इनके, इन्होंने उस तरह का अपमान कह लीजिए या खड़े नहीं हुए हैं। तो हम लोग इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। और जो आप देखते हैं कि सीआरपीसी की धारा 107 और धारा एक सौ इक्यावन है, उस पर भी बात करेंगे। भारत के राष्ट्रगान के बारे में भी बात करेंगे और राष्ट्रगान के सम्मान की रक्षा के लिए सुरक्षा उपाय क्या है उस पर भी बात करेंगे। राष्ट्रगान के सम्मान के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय क्या कहता है, उसके निर्णय क्या है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। इस तरह के मामले काफी आजकल आते रहते हैं। एक बार आप लोग जम्मू कश्मीर को देख लीजिए। आप सभी जानते हैं कि 370 और 35 से हट चुका है यहाँ से। और आप देखते हैं कि जम्मू कश्मीर को दो भागों में, जम्मू कश्मीर लद्दाख में बांट दिया गया, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। और जम्मू कश्मीर में आप देखते हैं कि दिल्ली की तरह विधानसभा भी होगी। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में लद्दाख हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया और पंजाब से लगती है इसकी सीमा। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। आप देखेंगे कि कानूनी कानूनी शब्दों में बाउंड डाउन का अर्थ होता है किसी निश्चित तारीख पर जाँच अधिकारी या फिर न्यायालय के सामने उपस्थित होना आवश्यक है। और अभियुक्त न्यायालय के समक्ष उपस्थित होने के लिए जमानत या फिर व्यक्तिगत गारंटी से बाध्य हैं। कार्यकारी मजिस्ट्रेट की बात करें तो सीआरपीसी मजिस्ट्रेट को दो प्रकार में वर्गीकृत करता है, एक कार्यकारी मजिस्ट्रेट और एक न्यायिक मजिस्ट्रेट। सीआरपीसी की धारा तीन चार दोनों के बीच बेहतर संबंधों को लागू भी करती है। एक कार्यकारी मजिस्ट्रेट कार्यकारी शाखा का एक अधिकारी होता है और जिसके पास भारतीय दंड संहिता आईपीसी और आपराधिक प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी दोनों के अंतर्गत शक्तियाँ होती हैं। किसके पास? का, कार्यकारी मजिस्ट्रेट के पास। और कार्यकारी मजिस्ट्रेट की नियुक्ति राज्य सरकारों द्वारा की जाती है और वे मुख्य रूप से कानून तथा व्यवस्था बनाए रखने एवं पुलिस और प्रशासनिक कार्य करने पर ध्यान केंद्रित करते हैं। दूसरी ओर आप देखिए न्यायिक मजिस्ट्रेट सजा, जुर्माना या फिर हिरासत का फैसला सुनाते हैं और जाँच की प्रक्रिया में साक्ष्यों की जाँच करते हैं और साथ ही न्यायिक मजिस्ट्रेट उच्च न्यायालयों के सीधे नियंत्रण में होते हैं। और आप देखते हैं कि कार्यकारी मजिस्ट्रेट कभी-कभी न्यायालयों के रूप में काम करते हैं और जब वे शांति और व्यवस्था बनाए रखने सी सीआरपीसी धारा 107 के संबंध में जाँच सीआरपीसी की धारा 116 से जाँच करते समय न्यायिक प्रकृति के अनुरूप कार्य भी करते हैं। क्या करते हैं? कार्य भी करते हैं।
और सीआरपीसी की धारा 107 और एक सौ इक्यावन क्या कहती है, इसे देखिए। धारा 107, धारा 107 के अनुसार एक कार्यकारी, आप देखें कि मजिस्ट्रेट यह, यह अनुरोध कर सकता है कि कोई व्यक्ति यह कारण प्रदर्शित करे कि उन्हें अधिकतम एक वर्ष के लिए शांति बनाए रखने के लिए बांड पर हस्ताक्षर करने की आवश्यकता क्यों नहीं होनी चाहिए। यदि ईएम की को जानकारी है कि व्यक्ति ने अशांति फैलाई है या इसकी संभावना है या सार्वजनिक शांति को भंग किया है, क्या किया है, भंग किया है कार्यकारी मजिस्ट्रेट। और कोई भी कार्यकारी मजिस्ट्रेट ऐसी कार्रवाई कर सकता है बशर्ते कोई एक यदि दोनों नहीं उसके अधिकार क्षेत्र से संबद्ध हो। वह स्थान जहां इस प्रकार की शांति भंग होने की संभावना हो, वह व्यक्ति जिससे जिससे शांति भंग होने की संभावना हो। धारा एक सौ इक्यावन क्या कहती है? यह संज्ञेय अपराधों को घटित होने से रोकने के लिए गिरफ्तारी का प्रावधान करता है। यह एक पुलिस अधिकारी को अधिकृत करता है जिसे ऐसे किसी अपराध को करने की योजना बना रहे कुछ व्यक्तियों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, तब उन्हें वारंट या फिर मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना ही गिरफ्तार करने का अधिकार होता, प्राप्त होता है। हालांकि उन्हें 24 घंटे से अधिक समय तक के लिए हिरासत में नहीं रखा जा सकता है, जब तक कि अगले आदेश या किसी अन्य कानून, कानून में ऐसे प्रावधान ना किया गया हो। अब बात आती है, आप देखें भारत के राष्ट्रगान की, तो आप देखते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित भारत के राष्ट्रीय प्रतीकों में से एक है आपका राष्ट्रगान। यह गान भारत की राष्ट्रीय विरासत के साथ देशभक्ति और निष्ठा को प्रदर्शित भी करता है। और मूल स्रोत टैगोर ने 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में कांग्रेस के सत्र में पहली बार राष्ट्रगान प्रस्तुत किया था। कांग्रेस की बात करें तो आप देखेंगे 1885 में इसकी स्थापना हुई थी और पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। 1941 में इसे फिर से सुभाष चंद्र बोस द्वारा प्रस्तुत किया गया था, लेकिन उन्होंने मूल गीत से थोड़ा अलग संस्करण अपनाया जिसे शुभ सुख चैन कहा गया है। और विकास और अंगीकरण की बात करें तो टैगोर ने पहला गान बंगाली में भा-, भारोतो भाग्य विधाता लिखा था, जिसे बाद में संपादित किया गया और जनगण मन के रूप में अनुवादित किया गया। और 24 जनवरी, इस 24 जनवरी 1950 को याद रखिएगा, तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा इसे राष्ट्रगान के रूप में अपनाने की घोषणा की गई थी। अब आप देखिए राष्ट्रगान के सम्मान की सुरक्षा के लिए उपाय क्या है, तो अनुच्छेद इक्यावन ए को देखिए, मौलिक कर्तव्यों को आप लोग पढ़िए। ये कहता है भारत के नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों का भाग है। संविधान के मूल मूल्यों और संस्थाओं के साथ साथ राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान को बनाए रख, बनाए रखने की जिम्मेदारी प्रत्येक भारतीय नागरिक की है, यानी कि उसका सम्मान करना हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य है। राष्ट्रीय गौरव के अपमान, अपमान की रोकथाम अधिनियम 1971 अधिनियम में प्रावधान किया गया है राष्ट्रगान का अपमान करने और उनके उसके प्रतिबंधों को तोड़ने पर कठोर सजा दी जाएगी। आरोपी को 3 वर्ष तक की कैद या फिर जुर्माना या दोनों से दंडित भी किया जाएगा। और आप देखते हैं कि राष्ट्रगान आचार संहिता, इसमें यह प्रावधान है कि जब भी राष्ट्रगान गाया या बजाया जाएगा तो आप देखते हैं कि दर्शक सावधान मुद्रा मुद्रा खड़े रहेंगे। हालाँकि जब किसी न्यूज रील या वृत्त चित्र के दौरान फिल्म के एक भाग के रूप में राष्ट्रगान बजा, बजाया जाता है तो दर्शकों से खड़े होने की उम्मीद नहीं की जाती है। और इसमें उन अवसरों को भी सूचीबद्ध किया गया है जहाँ राष्ट्रगान का संक्षिप्त या फिर पूर्ण संस्करण ही बजाया जाएगा। और राष्ट्रगान के सम्मान में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय क्या रहे हैं ये भी देख लीजिए आप लोग। ये आप देखिए विजो एमेनुअल और अन्य बनाम केरल राज्य 1986 सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इस मामले में राष्ट्रगान के कथित अनादर से संबंधित कानून निर्धारित किया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय ने ईसाई संप्रदाय के तीन बच्चों को सुरक्षा प्रदान की है और न्यायालय का यह मानना था कि राष्ट्रगान गाने के लिए बच्चों को मजबूर करना उनके धार्मिक स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार अधिकार अनुच्छेद 25 का उल्लंघन है। उनके बच्चों के माता पिता ने केरल उच्च न्यायालय में अपील की कि ईसाई धर्म की यहोवा के साक्षी संप्रदाय में केवल महो यहोवा ईश्वर का हिब्रू नाम ही आराधना की अनुमति है। और उनका कहना था कि चूँकि राष्ट्रगान एक प्रार्थना है, वे सम्मान में खड़े तो हो सकते थे लेकिन गा नहीं सकते थे। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि सम्मानपूर्वक खड़ा होना और खुद ना गाना ना तो किसी को राष्ट्रगान गाने से रोकता है, ना ही गाने के लिए एकत्रित हुए लोगों को किसी प्रकार की की परेशान करता है। और यह राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम अधिनियम 1971 के तहत अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। तो समय समय पर आप देख रहे हैं कि इस तरह के निर्णय भी आते रहे हैं, ठीक है। एक और आप देखिए श्याम नारायण चौकसी बनाम भारत संघ उन 2018 का मामला है। ये 2016 में इसी मामले की सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने एक अंतरिम आदेश पारित किया था, जिसमें सभी भारतीय सिनेमाघरों को फिल्म शुरू होने से पहले राष्ट्रगान बजाना अनिवार्य था। हॉल में मौजूद सभी लोगों के लिए खड़े होकर इसका सम्मान करना अनिवार्य था। हालाँकि जनवरी 2016 में मामले पर अपने अंतिम फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने आदेश में संशोधन करते हुए सिनेमा हॉल में फीचर फिल्मों की स्क्रीनिंग से पहले राष्ट्रगान बजाना अनिवार्य नहीं बल्कि वैकल्पिक है, ऑप्शनल है। और एक बात और आप लोगों को बता दूँ, देखिए जिस तरह से आप देखिए मौलिक कर्तव्य है ना, उसी तरह से आप देखते हैं कि नीति निर्देशक सिद्धांत आप लोग देखते हैं। सरकार अगर चाहे तो आपको वो उसमें जो भी फायदा देने की बात हुई है, जो भी आपको सुविधाएँ देने की बात हुई है, दे सकती है, और ना चाहे तो नहीं दे सकती है। यानी कि आप उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हैं। इसी तरह आप देखिए मौलिक कर्तव्य भी है आपके, आप चाहें तो मान सकते हैं, लेकिन अपमान तो करने की आपको कोई एक तरह से छूट नहीं है। आप अगर किसी का आदर नहीं करते हैं, सम्मान नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अपमान भी नहीं कर पाएँगे, तो यही कहा गया है, ठीक है। इन सभी केसों को याद रखिए और संवैधानिक जो प्रावधान है उसे भी याद रखिएगा, राष्ट्रगान के बारे में भी याद रखिएगा। इससे हो सकता है क्वेश्चन आपसे पूछ ले।